अभी थोड़ी देर पहले जनपदम बेट करके जलालपूर, मालीपूर, जैदपूर, बंदीपूर, भियाओ, सहित, कई छेतरों में एक रहस मैं धमाके की आवाज सुनी गई यह धमाका इतना जबर्दस्त था कि कई मकानों के कांच के सीसे तूट गए और कई लोगों ने अपना गाड़ी चलाते समय संतुलन खो दिया इस धमाके को सुनने वालों ने बताया कि इसके कारण बिल्डिंग भी हिल गई और धर्ती कमपन की स्थिती उत्पन ने हुई यह धमाके को कुछ लोग आकास बिजली करार दे रहे हैं तो कुछ लोग बता रहे हैं कि यह धमाका कोई परिक्षन हो सकता है जो आसमाजिक तत्तु ने किया बेरहाल इस धमाको को ले करके इस समय चर्चाओं का बाजार जलालपूर थाना छेतर के अलावा माली पूर और जयदपूर थाना छेतर के कुछ छेतरों में पूरी तरह से जारी है यह धमाका कितना जबर्दत था, इस धमाके केंदर उबिंदु कहा था, यह धमाका किस ने किया, यह धमाका किस टाइब का हुआ, यह सवाल धेर सारे सवाल इस समय सोसल मीडिया पर दिखाई दे रहे हैं, वार्ट साब, फेस्बुक, इस्टाग्राम का तो बात ही कुछ हो रह है, यहाँ पर धेर सारे सवाल दिखाई दे रहे हैं, हमने इस धमाके के रहस्य को किलियर करने के लिए, असपश्ट करने के लिए, अभी अभी पुलिस अदिछका आलोग प्रियदर्सी से संपर किया, तो उन्होंने कहा, कि यह धमाका मेरे लिए भी रहस्य बना हुआ है, चारो तरफ से सूचना आ रही है, लेकिन सब कुछ फुशल है, अभी तक यह धमाका असपश्ट नहीं हो पाया है, कि यह धमाका किस टाइप का है, बैरहाल इसको अभी आकासिये धमाका मान करके लोग देख रहे हैं, लेकिन पूरी तरह से पुलिस इस धमाके को ले करके च आकचोबंध है, चारो तरफ नेटवर्क फैल आते हुए इस रहसे से परदा हटाने के लिए पुलिस विभाग लगा हुआ है, कैमरा मैं धर्मेंदर के साथ मैं ग्यानेंदर पांडे ग्यानी अमबेट करने हैं